Hello students, good morning. How are you? I hope you all are fine and doing well. So today I am going to start a new unit, division. Maths में हमने अभी तक मल्टीप्लिकेशन सीखा, एडिशन सीखा, सब्ट्रैक्शन सीखा। अब आप सेकंड क्लास में हैं, आपने डिवाइड फर्स्ट क्लास में नहीं सीखा था, तो ये कंसेप्ट आपके लिए न्यू है, तो आपको इसको अच्छे से करना है और फोकस देना है और समझना है अच्छे से। Division, Division एक जो सिंपल वे में है वो क्या है, यानी कि डिवाइड, यानी कि बांटना, यानी कि शेयर, यानी कि डिस्ट्रीब्यूट। क्या है डिवाइड? Division यानी कि बांटना। बांटना क्या होता है, आपके पास कोई भी चीज़ होती है और आपको वो शेयर करनी है, बांटनी है किसके साथ, अपने ब्रदर के साथ और सिस्टर के साथ। तो आप क्या करोगे, सपोज करो आपके पास फोर पेंसिल है, ठीक है, या मम्मा आपका ट्वेल्व पेंसिल का एक बॉक्स लेके आती है, ठीक है, उसमें ट्वेल्व पेंसिल होती है। मम्मा कहती है ये आप दोनों ब्रदर सिस्टर ने या दोनों ब्रदर ने या दोनों सिस्टर ने आपस में बराबर बांटनी है, you have to distribute equal. तो आप क्या करते हो, उस ट्वेल्व पेंसिल्स को टू जनों में हाफ हाफ करी आपने, डिस्ट्रीब्यूट किया, तो आपका आंसर क्या आया, आपको सिक्स मिली और आपके जो सिबलिंग है उसको भी सिक्स मिली। तो वो कैसे मिली, आपने क्या किया, ट्वेल्व आपके पास था ट्वेल्व, आपने उसको टू जने यानी कि दोनों आप जो ब्रदर सिस्टर है उनसे डिवाइड किया। ट्वेल्व पेंसिल थी, आपने उसको डिवाइड किया टू से, तो आपको क्या आया, यहाँ पे आएगा सिक्स, यानी कि आपको सिक्स पेंसिल मिली है। पर ये हमने किया क्या है, ट्वेल्व लिख दिया, ये साइन बना दिया, टू लिख दिया, इक्वल किया सिक्स, किया क्या है हमने, अब ये समझो। ट्वेल्व क्या है, आपके पास कोई भी चीज, ऑब्जेक्ट या थिंग। टू, टू क्या है, यानी कि पर्सन, यानी कि आप लोग। अब जो आपने मल्टीप्लिकेशन में किया था कि आपने जो ग्रुप थे उसमें उसको निकाला था ना, तो ये जो ग्रुप है यहाँ पे हमने, हमारे पास यहाँ पे जो टोटल नंबर्स ऑफ ऑब्जेक्ट है वहाँ पे हमने टोटल नंबर्स ऑफ ऑब्जेक्ट निकाले थे। अब यहाँ पे हमारे पास वो चीज़ है, ठीक है, तो हमने उसको ग्रुप के साथ डिवाइड किया और हमें वो चीज़ मिल गई कि हमने किसको कितनी कितनी बांटी। दोबारा समझो, कि आपने सिक्स पेंसिल आपके पास है और सिक्स ही आपके सिस्टर के पास है, यानी कि रिपीटेड एडिशन हुआ था। मैंने आपको समझाया था कि रिपीटेड एडिशन यानी कि मल्टीप्लिकेशन, यानी कि दोनों के पास सेम हुआ तो वो ट्वेल्व हुआ। तो यहाँ पे वही बात है कि जो ट्वेल्व पेंसिल्स हैं वो आपको टू जनों में बांटनी है इक्वल, तो हमें क्या मिला सिक्स। तो ये आप टू का टेबल जो है ट्वेल्व तक पढ़ेंगे बोलेंगे तो आपको जितनी बार आप टाइम्स बोलते हैं वो यानी कि सिक्स है। अभी मैं आपको सिंपल वे में दोबारा समझाऊंगी। सबसे पहले आप इसकी डेफिनेशन समझिए। The division is a method of distributing a group of things. Group of things, a group यानी कि एक ग्रुप, कोई भी ग्रुप हो सकता है। अभी मैंने जो एग्जांपल बताया है वो क्या है, पेंसिल, तो वो क्या है, ग्रुप है। ऑफ थिंग्स यानी कि उन चीज़ों का, अब वो कितनी है, ट्वेल्व है। इन टू इक्वल पार्ट्स यानी कि बराबर भागों में, इन इक्वल पार्ट्स यानी कि बराबर बराबर पोर्शन में आपको वो चीज़ डिस्ट्रीब्यूट करनी है, तो वही Division है। ठीक है, इसको हम जो अदर वर्ड से बोलते हैं वो अदर वर्ड्स क्या है, शेयर और डिस्ट्रीब्यूशन। अब आप, आपने क्या किया, मम्मा ने आपको दिया ना ट्वेल्व पेंसिल दोनों को, और आपने क्या किया, वन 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 ऐसे डिस्ट्रीब्यूट करी कि वन टू ले, वन मैं लेता हूँ, वन मैं लेता हूँ, वन टू वन वन करके दोनों को बांटी, तो दोनों के पास कितनी पेंसिल आ गई, सिक्स और सिक्स, यानी कि ट्वेल्व पेंसिल। तो ये इक्वल जो पार्ट्स हैं, यानी कि आप जो दो हो वो ग्रुप हो, दोनों बच्चे ग्रुप हुए और उन दोनों बच्चों में हमने जो ट्वेल्व चीज़ें हैं वो इक्वल बांटी, तो सबको कितनी कितनी मिली दोनों को, सिक्स और सिक्स। यही Division का कंसेप्ट है कि जो Division है वो कोई भी जो चीज़ें हैं उनको हमें बराबर बराबर इक्वल यानी कि इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड करना है। मल्टीप्लिकेशन में हमने क्या किया था, आपके पास ये टू ग्रुप होते थे, two multiply six equal to twelve, ये आपने मल्टीप्लिकेशन के यूनिट में अभी किया है रिसेंटली। तो अब हमारे पास वही चीज़ है, ये इसका अपोजिट हो गया। जो टू है ये ग्रुप है, यानी कि आप दो बच्चे, चीज़ें उनको कितनी कितनी मिली हैं, उनको सिक्स और सिक्स दोनों को इक्वल इक्वल सिक्स चीज़ें मिली हैं। तो हम पूछते थे कि टोटल नंबर ऑफ थिंग्स कितनी है, टोटल नंबर ऑफ पेंसिल कितनी है, यानी कि हमने कहा था कि दो बच्चे हैं, उनको एक, हर बच्चे को सिक्स सिक्स पेंसिल मिली है, तो कितने टोटल पेंसिल है, तो हमने मल्टीप्लाई करते थे तो हम ट्वेल्व आ जाता था। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको टोटल नंबर ऑफ थिंग्स ये मिली हुई है, आपको टू को में दो बच्चों में डिवाइड करना है, तो हर बच्चे को यानी कि ईच जो चाइल्ड है वो गेट सिक्स।
तो हर बच्चे को कितनी मिली? सिक्स पेंसिल। तो ये Division का कंसेप्ट है कि कोई भी जो चीज़ है, toffee, biscuit, bananas, chips, anything, जो भी आपके पास कोई भी चीज़ है, आपको उसको इक्वल पार्ट्स में बांटना है, डिवाइड करना है। ये आप एग्जाम्पल अपने घर पे भी कर सकते हो। और मैं अभी आपको एक स्टोरी के उससे समझाती हूँ कि कैसे हम इक्वल चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब मैं आपको जो Division का कंसेप्ट है वो आपको एक स्टोरी या एक प्ले वे मेथड में समझाती हूँ। तो समझिए, आप लोग गेम खेलते हैं ना पेबल्स का या कुछ भी ऐसे, तो आपके पास ये ट्वेंटी पेबल्स हैं, ठीक है। और जो गेम है उसमें जो बच्चे हैं वो हैं प्रिया, सैम, दीपक एंड रवि। तो ये उस गेम में फोर बच्चे हैं। अब उन फोर बच्चों को ये पेबल्स उन्होंने इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। तो वो क्या करेंगे, तो उन्होंने क्या किया कि वो कितने बच्चे हैं, one two three and four, Deepak, Sam, Priya and Ravi. तो आप लोग भी मार्बल्स वगैरह के गेम खेलते हो ना, या कैरम खेलते हो, तो आप क्या करते हो, आप जो टोटल नंबर्स ऑफ आपके होते हैं, कोई भी चीज़ कैरम की जो होती है या मार्बल्स हैं, कुछ भी होता है, तो आप उनको क्या करते हो, इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करते हो पहले। या लूडो खेलते हो उसमें भी फोर फोर डिस्ट्रीब्यूट करते हो, या कुछ और भी जो भी गेम होते हैं, जब जितने प्लेयर्स होते हैं आप उसमें इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन करते हो। तो उसके लिए आप क्या करते हो, आपने देखा कि पहले वो कितने हैं, ऑल टोटल उनको आपने काउंट किया, ठीक है। अब सपोज करो मेरे पास ये ट्वेंटी है, ठीक है। तो अब मैंने क्या किया इनको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, one Deepak, one Sam, one Priya and one for Ravi, ठीक है। फिर मैंने वन किया, फिर मैंने वन किया, अगेन एंड अगेन। अब इनके पास कितने कितने हो गए, टू टू हो गए। फिर मेरे पास अभी तो बहुत सारे बचे हैं, तो मैंने फिर डिस्ट्रीब्यूट शुरू किया, one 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 and then one. अब अगेन है मेरे पास, तो फिर मैंने उनको डिस्ट्रीब्यूट किया, one one वन एंड वन। तो अब सब बच्चों के पास कितने कितने हो गए? फोर फोर। फोर दीपक के पास, फोर सैम के पास, फोर प्रिया के पास एंड फोर ही रवि के पास। अब मेरे पास अगेन लास्ट टाइम पे फिर फोर बच गए, बचे हैं, तो मैंने फिर उनको किया one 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 and one. तो अब सब बच्चों को कितने कितने मिल गए? अब सब बच्चों को one two three four five, one two three four five, one two three four five and again one two three four five. तो हर बच्चे को कितने मिले? फाइव फाइव। तो यानी कि ये क्या हुआ, जो ये फोर हैं ये हो गए ग्रुप, यानी कि फोर ग्रुप्स हैं जो आप मल्टीप्लाई में करते थे। और जो थिंग्स थी आपकी वो टोटल नंबर थी ट्वेंटी है, ये five plus five plus five plus five यानी कि रिपीटेड एडिशन यानी कि ट्वेंटी। तो ट्वेंटी यानी कि फोर को आपने जो है ट्वेंटी को, जो आपके नंबर हैं ये ट्वेंटी, इनको आपने डिवाइड करना है। क्या करना है आपको अब? डिवाइड, यानी कि अगर आप टोटल नंबर ऐसे कम करते हो, ये ट्वेंटी है आपके पास, ठीक है, और ये क्या है, ये फोर है, तो आपने क्या किया, ट्वेंटी यहाँ पे आपका डिवाइड का साइन आया और ये आपने फोर को किया डिस्ट्रीब्यूट, तो सबको कितने मिले थे? फाइव फाइव, यानी कि उनको इक्वल मिला है। अब अगर सपोज करो इस गेम में एक बच्चा और आ जाता है और आपके पास तो अभी सेम नंबर यही है ट्वेंटी, तब आप क्या करोगे? तो आप क्या करोगे, आप उसको भी पेबल्स या मार्बल्स दोगे ना, तो आपने उसको भी बांटना है। तो आपने क्या किया, आपने दोबारा से शेयरिंग स्टार्ट करी। तो अब आपके पास कितने प्लेयर्स हो गए उसी में, one two three four and five. अब आपने इन पांच जनों में उन्हीं ट्वेंटी चीज़ों को बांटना है, फाइव में ट्वेंटी को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो आपने क्या किया, अगेन आपने उस डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट किया, five one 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 and one, then again one one. तो आपने दोबारा से डिस्ट्रीब्यूशन किया स्टार्ट। तो हर जो प्लेयर है उसको कितने कितने मिले, four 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 and four. पहले क्या थे, फाइव थे।
अब आपका एक जना बढ़ गया है जिसको आपको उसको भी बांटना है, तो आपने दोबारा से किया तो अब सबका वन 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 निकला और आपने रोहन को भी दिया तो आपके पास अब फोर हो गए और उसके पास भी फोर हो गए, यानी कि इक्वल डिवाइड हुआ है सबको। तो यही डिवाइड है, ये Division है जिसमें कि आपको कोई भी जो भी आपके पास चीज़ें हैं उनको इक्वल इक्वल बांटना है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट है आपका Division का कि आपको कोई भी चीज़ों को इक्वल बांटना है। जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, आपके ब्रदर है या अपने घर में कोई भी चीज़ें बांटनी है तो वो हम Division के रूल से सीखते हैं। तो मैं अभी आपको थोड़ी से बुक से और समझाती हूँ। तो आप देखिए Division में वर्ड Division मीन्स, मतलब Division का मीनिंग क्या है, शेयरिंग इक्वली और मेकिंग इक्वल ग्रुप्स। जो अभी मैंने आपको समझाया है कि जो भी ग्रुप्स हैं उनको इक्वल इक्वल कोई भी जो भी ऑब्जेक्ट है या चीज़ें बांटना है। अब ये देखो एक एग्जांपल है, जोजो हैज़ फोर एप्पल्स। जोजो जो है उसके पास फोर एप्पल है। He shares them equally with his friend. वो उसको अपने फ्रेंड के साथ इक्वली बांटना चाहता है। He gives one apple to his friend. वो जो वन एप्पल है वो अपने फ्रेंड को देता है, कीप्स वन फॉर हिमसेल्फ, और एक अपने लिए रख लेता है। यानी कि ये दो फ्रेंड्स हैं और एप्पल्स हैं कितने, फोर। तो पहले वो वन अपने फ्रेंड को देता है और वन फिर अपने लिए रख लेता है। तो दोनों के पास कितने हो गए, वन वन हो गया। तो अब कितने एप्पल्स बच गए, अब टू एप्पल्स लेफ्ट, यानी कि दो एप्पल बचे हैं। He then gives one more apple to his friend. अब वो दोबारा से अपने एक फ्रेंड को एक और एप्पल देता है और एक अपने पास रख लेता है। तो दोनों के पास कितने कितने हो गए, टू टू। अब उसके पास कोई भी एप्पल्स नहीं बचे हैं, अब उसके पास कोई एप्पल नहीं है और दोनों के पास दो दो एप्पल यानी कि टू टू एप्पल्स हैं, यानी कि ये क्या हो गया, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन। अगर हम इसको सम्स के उसमें देखें तो हम अब इसको जो हमने ये फोर और डिवाइड किया टू में, तो अब हम इसको सम्स के उसमें देखते हैं। Jojo has divided the apples between his friend and himself. Number of apples four, ठीक है। अभी जैसे मैंने आपको ट्वेंटी का एग्जांपल बताया था, तो यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो फोर हैं। डिवाइड किया टू में, तो हमने पहले फोर में किया था, अब जो है वो जो इक्वल करके आया वो टू आया था। अब ये आया कैसे, ये हमारा जो डिवाइड का साइन है, इसकी वजह से आया है। अब हमने जो हमारे टेबल्स मैंने आपको अभी लर्न कराए हैं, उसी की हेल्प से आप ये Division का सम करोगे। आपने क्या करना है, टू की जो टेबल है वो आपने वहाँ तक बोलनी है जब तक कि आप फोर पे नहीं आ जाते हैं। Two ones two and two two ज़ा फोर, यानी कि टू टाइम्स आपने टू बोला है, टू का टेबल बोला है तो वो टू आया, यानी कि हर बच्चे को जो है टू एप्पल्स मिले हैं। Four divided two equal to two is a division fact. तो ये क्या है, Division फैक्ट है, यानी कि इक्वल ग्रुपिंग। तो यहाँ भी देखो एक एग्जांपल है मार्बल्स का ही, जो ट्वेल्व है, there are twelve marbles, twelve marbles है, जो जो make equal group with six marbles in each group. अब जो जो और उसके फ्रेंड के पास मार्बल्स हैं ट्वेल्व, अब उन वो उन दोनों को इक्वल ग्रुप्स बनाना चाहता है, तो उसने फिर स्टार्ट करी डिस्ट्रीब्यूटिंग, तो दोनों के पास कितने कितने हो गए, सिक्स सिक्स, ठीक है। तो अब twelve divided by six equal to two, तो नंबर ऑफ जो मार्बल्स हैं वो ट्वेल्व हैं और ईच ग्रुप में, हर ग्रुप में कितने हैं सिक्स, तो ग्रुप कितने हैं two. He gets two group with six marble in each group. तो यही है कि जो भी कोई भी चीज़ है वो कितने ग्रुप में डिस्ट्रीब्यूट हो रही है या किसको कितनी मिल रही है, यही हम Division में समझते हैं। तो ये अब एक्सरसाइज है, ये आपको अब होमवर्क में करनी है कि अब जैसे six carrots among three rabbits, जो सिक्स कैरेट्स है वो थ्री रैबिट्स ने बांटनी है। तो हमने क्या किया, थ्री का जो टेबल है वो हमने स्टार्ट करना है, कहाँ तक बोलना है जब तक कि हम सिक्स पे नहीं आ जाते। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो हमने क्या लिखा टू, यानी कि जो ईच रैबिट है हर रैबिट को टू कैरेट मिलेंगी, ठीक है। तो आपने ऐसे टेबल्स बोलने हैं जब तक कि आप इस नंबर पर ना पहुंच जाएं। अब ये आप करके भी देख सकते हैं और अभी आप टेबल्स की हेल्प से भी कर सकते हैं। बाकी वैसे पूरा Division जो है वो आपके टेबल से ही होगा। Twelve bananas in three plate, twelve bananas हैं और आपको इनको थ्री प्लेट्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो ट्वेल्व डिवाइडेड बाय थ्री, जो ट्वेल्व है उनको थ्री से डिवाइड करना है। तो ईच प्लेट में, एक प्लेट में, हर प्लेट में कितने आएंगे। अब थ्री का टेबल आपने स्टार्ट करना है, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। थ्री फोर ज़ा यानी कि यहाँ पर आपका क्या आएगा फोर। तो हर प्लेट में जो है फोर बनानाज आएंगे। तो आपने जो टेबल है वहाँ तक बोलना है जब तक कि आप ट्वेल्व पे नहीं पहुँच जाते हैं। तो आपका क्या आएगा फोर, तो ईच प्लेट में फोर बनानाज आएंगे। ऐसे ही आपको ये सम्स करने हैं। और तो ऐसे ही ये हैं आपके sixteen divided by four, fourteen divided by seven, twenty divided five. तो ये सम्स भी आपको ऐसे टेबल्स बोलने हैं और करने हैं Division के लिए। Okay student, thank you, bye, have a nice day.